हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का शेयर मार्केट रिपोर्ट यूटूब चैनल पर दोस्तो आज की वीडियो के अंदर हम लोग बात करने जा रहे हैं सनोफी इंडिया लिमिटेड के बारे में जैसा कि आप सभी लोग पता होगा कि इस कंपनी का D-merger होने जा रहा है और D-merger होने के बाद में हमें एक और नई कंपनी देखने को मिलेगी जिसका नाम है सनोफी कंजूमर हैल्थ केर इंडिया लिमिटेड तो दोस्तो यहाँ पर जाते लोगों के मन में दो सवाल आ रहे हैं पहली चीज तो यह कि आखिर जो नई कंपनी है सनोफी कंजूमर हैल्थ केर इंडिया लिमिटेड इस कंपनी का शेर हमें मार्केट में कब तक दिखाई देगा और दूसरी चीज यह कि जो नई कंपनी बनेगी सनोफी कंजूमर हैल्थ केर इंडिया लिमिटेड आखिर इस कंपनी का शेर प्राइस क्या रहेगा तो दोस्तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर इस कंपनी का शेर प्राइस क्या रहेगा तो दोस्तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 13 जून 2024 को इस company के share के अंदर हमें 3559 रुपीज 60 पैसे की गिरावर देखने को मिली थी आप यहाँ पे देख सकते हैं यह जो है 13 जून 2024 को हुआ था तो दोस्तो जातर उमीद यही है कि यह जो नई company है Sanofi Consumer Healthcare India Limited इस company का जो share होगा यह लगबग लगबग 3559 रुपीज 60 पैसे के आसपास में ही होना चाहिए और दोस्तो दूसरी बात यह कि आखिर यह जो share है market के अंदर कब तक listed होगा तो दोस्तो इसके बारे में अभी हमारे पास में कोई clear information कहीं से भी नहीं आई है तो जैसा ही हमारे पास में इसके बारे में कोई भी clear information आएगी तो हम लोग हमारे वीडियो के माध्यम से आपको update कर देंगे इसलिए दोस्तो आप लोग चाहें तो आपके अपने YouTube चैनल share market report को YouTube पर subscribe करके bell icon press कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करिए और किसी भी तरह का निवेश करने से पहले अपने financial advisor के सलाह जरूर ले ले और खुद भी एक बार detail में अच्छे तरीके से research और study जरूर कर लीजिएगा बाकी मैं आपसे बहुत जल्दी मिलूँगा एक और नए वीडियो में जब तक के लिए टाटा बाई बाई